नमस्कार साथियों, पहले तो मैं एक एक कार्यकर्ता का पूरे प्रदेश के अंदर जिसने दिन रात एक कर कर पिछले दो महीने में मेहनत करी, उसका धन्यवाद करता हूं और बधाई देता हूं तमाम 542 नए चुने हुए सांसदों को, नरेंद्र मोदी जी को, कि आज देश का जनमत उनके पक्ष में आया। और यही उम्मीद करता हूं कि देश बहुत उम्मीद के साथ आपको चुनकर लाया है और यही उम्मीद आपको इस देश को आगे ले जाने में मदद करने का काम करेगी। और साथ में बधाई दूंगा हरियाणा के 10 के 10 सांसदों को, जिनने दिन रात एक कर कर अगले पाँच साल इस प्रदेश को एक नए मुकाम पर लेके जाने की जो जिम्मेवारी लेके साथ आज वो पार्लियामेंट में गए हैं, आज उनकी जिम्मेवारी बनती है कि तमाम साथी लगकर इस प्रदेश को एक नए मुकाम पे पहुंचाने का काम करेंगे। निरंतर पिछले दो महीने के अंदर मैंने देखा कि छोटे से छोटा कार्यकर्ता और बड़े से बड़ा पदाधिकारी जननायक जनता पार्टी का मैदान में उतरा रहा, मेहनत करी और इस मोदी वेव के सामने लड़ाई लड़ने का काम किया। साथियों, हार जीत चलती रहती है। चौधरी देवीलाल जी चौरासी की बात करें तो बुरी तरह उस चुनाव में हारे थे, मगर उन्हें मेहनत करनी नहीं छोड़ी। उन्हें सतासी के अंदर फिर खड़े होकर उससे ज़्यादा मेहनत करी और मेहनत कर कर दोबारा प्रदेश में राज बनाने का काम किया। आज मैं आप सबसे आग्रह करता हूं कि हमने रुकना नहीं है। उस समय तीन साल थे, आज हमारे पास केवल मात्र पाँच महीने हैं और इन पाँच महीनों के अंदर हमारे ऊपर सबसे बड़ी जो जिम्मेवारी है वो यही है कि हम लगकर एक एक वोटर से दोबारा संपर्क साधें, एक एक व्यक्ति को अपने साथ जोड़े और जोड़कर मजबूती के साथ संगठन को खड़ा करें।
आप ये देखिए कि आपकी पार्टी को आज खड़े हुए केवल मात्र साढ़े पाँच महीने हुए और इन साढ़े पाँच महीनों के अंदर आपने प्रदेश के अंदर जहां एक सीट पर तीन लाख वोट लिए, वहीं पांच सीटों पर आप नंबर तीन पर आए, दो सीटों पर आप नंबर चार पर आए। लोग तो कहते थे जमानत जब्त होगी, मगर आप लोगों की मेहनत थी। जमानत तो कांग्रेस की भी हुई जब्त, बसपा की भी हुई, मगर उससे क्या वो पार्टियां रुकना और चलना छोड़ गई? वो फिर खड़ी हुई, आगे बढ़ी। और आज मैं आप सबसे यही विनती करने के लिए जुड़ा हूं कि हमें भी खड़े होकर आगे बढ़ना है। मैं देख रहा हूं कई साथी लिख रहे हैं कि आज बहुत निराश हैं। साथियों, निराश होए अपने आप को कमज़ोर करोगे और जितना दृढ़ता के साथ, मजबूती के साथ, हौसले के साथ आगे बढ़ने का निर्णय लोगे, उतने ही मजबूती के साथ आगे बढ़ोगे। अभी सुबोध ने लिखा है कि आप स्ट्रगल करो, आंध्रा में वायएसआर आया। बहुत बढ़िया बात लिखी है। मुझे याद है जब जगन मोहन रेड्डी जी के पिताजी का देहांत हुआ तो लोग कहते थे कि इनका तो राजनीतिक करियर ख़त्म हो गया। दो साल उनको उस समय की सरकार ने जेल में रखने का काम किया। मगर साथियों, सत्रह सौ किलोमीटर पैदल चलकर पूरे आंध्र प्रदेश को नाप कर आज देखो किस प्रचंड बहुमत के साथ वो सत्ता में आए हैं। मैं देख रहा था कि केवल मात्र तीन सीट टीडीपी की आई, बची सारी लोकसभा की सीटें भी उनने जीतने का काम किया। ये हवा की बात है, ये बात काम की है। ये चुनाव कोई व्यक्ति के साथ आप नहीं लड़ रहे थे। हर सीट पे जो चुनाव था वो चुनाव नरेंद्र मोदी जी के साथ था। मेरी लोकसभा में विजेंद्र जी जीते हैं, मैं उनको शुभकामनाएं देता हूं और यही उम्मीद करता हूं कि विजेंद्र जी जिस तरीके से पाँच साल मैंने हिसार के लिए काम किया है उससे बेहतर काम कर कर दिखाएंगे। हिसार की समस्याओं को पार्लियामेंट में बड़ी मजबूती से उठाने का काम करेंगे। मगर साथियों, एक चीज़ तो साफ होगी कि आज विजेंद्र जी नहीं जीते। अगर मेरी सीट पे भी बात करूं तो मेरे सामने नरेंद्र मोदी जी जीते। अगर बात करूं सोनीपत के अंदर तो शायद भूपेंद्र हुड्डा जी के सामने भी नरेंद्र मोदी चुनाव जीते हैं। अगर मैं बात करूं आपकी लोकसभा सीट की तो मुझे लगता है कि धर्मवीर जी चुनाव नहीं जीते, वहां पर भी चुनाव नरेंद्र मोदी जी ने जीतने का काम किया। मगर विधानसभा में परिस्थितियां अलग होगी। वो परिस्थितियों के अंदर शायद आपके सामने नरेंद्र मोदी नहीं होंगे, वहां तो आपके सामने कैंडिडेट होगा मनोहर लाल खट्टर जी होंगे और वहां पर जवाबदेही भी होगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस से भाग नहीं सकते, पत्रकारों से भाग नहीं सकते। साथियों, हमें यही सोच के साथ आगे बढ़ना है कि हम मिलकर दोबारा जैसे आंध्रा में, तेलंगाना में, बंगाल में इतिहास रचा गया है, हरियाणा प्रदेश में भी उसी तरह का इतिहास रचेंगे। मैंने देखा कि अजीत सिंह जी 1900 वोटों से हारे, हमारे भाई जयंत जी लास्ट तक जीतते आए, पोस्टल बैलेट्स में हार गए। अगर इस तरह चुनाव के अंदर क्लोज क्लोज फाइट से चुनाव जीते गए हैं तो एक चीज तो स्पष्ट होगी कि लोगों का बदलाव का मन था। मगर बदलाव के अंदर जहां चुनाव को छह शब्दों में समेटकर छोड़ दिया गया, मैं भी चौकीदार और चौकीदार चोर है, उसके अंदर कहीं ना कहीं हम सब हार गए, देश के अंदर बदलाव हार गया। साथियों, हमें फिर खड़ा होना है और मजबूती के साथ, एक निष्ठा के साथ, एक सोच के साथ आगे बढ़ना है कि हम मिलकर बदलाव लेकर आने का काम करेंगे और वो बदलाव हरियाणा प्रदेश को एक नई तस्वीर और तकदीर देने का काम करेगा। मैं देख रहा था, अभी कई साथी लिख रहे हैं, संपत लिख रहा है, हार जीत तो होती रहती है। मैं अगर चौधरी देवीलाल के जी, जीवन की बात करूं तो शायद चौधरी देवीलाल जितने चुनाव जीते उससे ज़्यादा चुनाव उनने हारने का काम किया। मगर क्या वो चलना छोड़ गए थे? वो तो अगले दिन फिर खड़े हो जाते थे। अगर वो निराश भी हुए तो उनने उतनी मजबूती के साथ कार्यकर्ता का हौसला बढ़ाने का काम किया। अगर मैं chautala साहब की बात करूं, उनका जीवन तो हमेशा संघर्ष का रहा है। डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी की बात करूं, वो तो राजस्थान के अंदर जाकर दो चुनाव जीत कर आए। भिवानी गए, जहां बंसीलाल जी का गढ़ माना जाता था, भिवानी के अंदर भी चुनाव जीत कर आने का काम किया। डवाली गए, लोग कहते थे हारेंगे, डवाली भी जीतने का काम किया। मेरी माता जी जब डवाली गई तो कहते थे महिलाओं को वोट नहीं मिलते, उनने भी चुनाव जीता। तो अब परिस्थितियां अलग होगी।
कई साथी लिख रहे हैं कि आम आदमी पार्टी के साथ अलायंस के बारे में दोबारा सोचना चाहिए। साथियों, मैं तो धन्यवाद करता हूं आम आदमी पार्टी के एक एक साथी का, जिसने मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर, जहां मैं बड़ी माइन्यूटली उनको देख भी रहा था, उनका सहयोग भी ले रहा था, एक एक साथी ने बड़ी निष्ठा के साथ काम भी किया। जहां उनकी जिम्मेवारी डोर टू डोर की लगाएगी, उन लोगों ने बड़ी मजबूती से खड़े होकर, चाहे सुबह नौ बजे बुलाया, उनने काम किया। और मैं मानता हूं कि ये दोनों संगठन एक ही सोच के हैं कि हमें बदलाव लेकर आना है। मैं एक चीज़ ज़रूर बोलना चाहूँगा कि आगे की परिस्थितियाँ पाँच महीनों में तय होगी, मगर अगले पाँच महीनों में आप सबको खड़े होना पड़ेगा, इस लड़ाई के लिए तैयार होना पड़ेगा। हम जब पूरे देश का रिजल्ट एनालाइज कर रहे थे तो कई सीटें हैं जो सौ, सवा सौ, दो सौ वोटों पर सांसद हारे हैं। आप सोचिए उनका आज हौसला कहाँ होगा। खड़े होना पड़ेगा, खड़े होकर लड़ने की तैयारी करनी पड़ेगी। मेरी तो आप सबसे यही अपील विनती है कि जिस तरीके से आप सब ने अब तक काम किया है, जिस हौसले के साथ आप सब ने संगठन को खड़ा किया है, अभी तो ये पहला टेस्ट था और पहले टेस्ट के अंदर आपने ये साबित कर दिया कि अगर भारतीय जनता पार्टी का कोई विकल्प है प्रदेश के अंदर तो वो कांग्रेस नहीं है। कांग्रेस तो पूरे देश के अंदर आज फेल हुई है, मगर वो विकल्प केवल मात्र जननायक जनता पार्टी है। अभी भाई लव।